Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों आप जो है आपके YouTube channel में store कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल है। तो मैं यहां पर आपको spreadshop जो है कनेक्ट कर कर बताने वाला हूं मेरे YouTube channel से। तो दोस्तों बहुत सिंपल स्टेप है, आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। सबसे पहले आप जो है YouTube channel को लॉगिन कीजिए। तो मैं यहाँ पर मेरा YouTube channel जो है लॉगिन किया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है। फिर आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर अर्न वाला टैब जो है शो हो रहा है, तो आप इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर shopping का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पर एक कनेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको जो है यहाँ पर क्लिक करना है। तो अभी मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर जो है बहुत सारे ऑप्शन जो है देखने को मिलते हैं। यहाँ पर फोर्थ वॉल है, शॉपिफाई है, spreadshop है, स्प्रिंग है। तो मैं जो है यहाँ पर spreadshop को जो है कनेक्ट करने वाला हूँ। तो सिंपल यहाँ पर इसको जो है सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं get free design perks if you have 50K plus subscribers. तो मेरे पास यहाँ पर 50K plus से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं, तो मैं यहाँ पर इसको जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ इस तरीके से। फिर यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल करना है। फिर आपको जो है यहाँ पर सिंपल इसको यहाँ पर इस बॉक्स में टिक करना है, I agree to all of the above. उसके बाद यहाँ पर एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर आपका spreadshop अकाउंट जो है कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको एग्री के ऊपर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर spreadshop पेज का इंटरफेस यहाँ पर इस तरीके से शो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर let's get started का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप जो है यहाँ पर ऑलरेडी आपके पास इसका अकाउंट है तो आप यहाँ पर से लॉगिन now पर क्लिक कर कर लॉगिन कर सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पर अकाउंट नहीं है ऑलरेडी, तो मैं यहाँ पर न्यू अकाउंट को जो है क्रिएट करने वाला हूँ। इस पर क्लिक कर लेते हैं। गेट स्टार्टेड पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर आपकी कंट्री सेलेक्ट करना है। जैसे कि आप जो भी कंट्री में रहते हैं तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए। तो मैं यहाँ पर इंडिया जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो सेटिंग है आपको ऐसे ही रहने देना है। यहाँ पर ये सेटिंग को आपको चेंज नहीं करना है। सिंपल आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। फिर आपको जो है यहाँ पर इस तरीके से ये पेज ओपन हो जाएगा और आपको जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए बोल रहा है, तो आपको जो है सिंपल यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है। तो यहाँ पर आप कोई भी ईमेल आईडी जो है ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जो ईमेल आईडी से youtube को कनेक्ट किया हूँ वही ईमेल आईडी यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ। तो इसको जो है क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर पासवर्ड टाइप करना है। तो दोस्तों अब जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर पासवर्ड को जो है इस तरीके से टाइप करना है। यहाँ पर 10 कैरेक्टर होना चाहिए, 1 अपर केस लेटर होना चाहिए, 1 लोअर केस लेटर होना चाहिए और इसमें 1 नंबर होना चाहिए। इस तरीके से आप जो है पासवर्ड टाइप कीजिए यहाँ पर। तो अब मैं जो है यहाँ पर पासवर्ड जो है टाइप किया हूँ। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर I am not a robot पर क्लिक करना है।
फिर आपको स्क्रॉल करना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं I accept, इसके ऊपर आपको जो है टिक करना है यहाँ पर। फिर आपको जो है यहाँ पर गेट स्टार्टेड now, इस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पर लॉगिन विथ youtube इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप जो है क्लिक कीजिए इस तरीके से। क्लिक करने के बाद आपको जो है यहाँ पर आपने जो भी जीमेल आईडी से youtube चैनल बनाया है तो आपको जो है उसको सेलेक्ट करना है यहाँ पर। उसके बाद आपके पास यहाँ पर अगर एक जीमेल आईडी से मल्टीपल चैनल है तो आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे, तो आप यहाँ पर उसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो मेरे पास जो है यहाँ पर मेरा youtube चैनल को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद अब मैं यहाँ पर सेलेक्ट ऑल पर क्लिक कर लेता हूँ। फिर यहाँ पर जो है कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पर इसकी आईडी आ गई है और यहाँ पर ये जो मेरा चैनल नेम है यहाँ पर Tech Legacy, तो यहाँ पर इसको शो हो रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपके पास ये शो हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको जो है यहाँ पर क्रिएट प्रोडक्ट का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कीजिए। फिर आपको जो है यहाँ पर क्रिएट प्रोडक्ट का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कीजिए यहाँ पर सिंपल। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर आपका लोगो, नेम जो भी आप यहाँ पर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप उसको सेलेक्ट कीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर मेरे चैनल का लोगो लगाने वाला हूँ। ओके, तो अब मैं यहाँ पर इसको जो है मेरे लोगो को यहाँ पर अपलोड कर दिया हूँ। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं यहाँ पर यह कंप्लीट होने तक। उसके बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पर एडवांस पर क्लिक करना है, यहाँ पर चूज़ ए प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको चूज़ ए प्रोडक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट को जो है आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर 5 प्रोडक्ट को सेलेक्ट कर देना है। तो मैं यहाँ पर इस तरीके से जो है 5 प्रोडक्ट को जो है सेलेक्ट किया हूँ। उसके बाद यहाँ पर कंफर्म सिलेक्शन पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सिलेक्शन हो गया है। उसके बाद यहाँ पर ऐड प्रोडक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। फिर आपको जो है यहाँ पर let's get started पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर इसको क्लोज कर देना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर क्रिएट ए प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको जो है यहाँ पर एडिट पर क्लिक कर देना है इस तरीके से। फिर आपको जो है यहाँ पर आपके प्रोडक्ट शो हो जाएंगे। तो आपको जो है दोस्तों यहाँ पर सिंपल नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप जो है यहाँ पर नेम जो है टाइप कीजिए। तो मैं यहाँ पर चैनल नेम ही टाइप कर लेता हूँ इस तरीके से। उसके बाद अब मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में जो है इस तरीके से टाइप किया हूँ, आप अपने हिसाब से जो है यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। फिर यहाँ पर इस तरीके से टाइप कर कर आपको कॉमा देना है, यहाँ पर आप जो है टाइप कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर टैग कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ पर सिंपल पब्लिश के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे कि दोस्तों आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर ये 1 और 2 ऑप्शन जो है कंप्लीट हो गया है। फिर आपको जो है यहाँ पर अभी एक्टिवेट spreadshop के ऊपर आपको जो है क्लिक कर देना है।
फिर आपको जो है यहाँ पर ऑफलाइन और ऑनलाइन का ऑप्शन शो हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर इसको ऑनलाइन का ऑप्शन जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ इस तरीके से। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर फर्स्ट नेम लास्ट नेम जो है टाइप करना है, तो आप यहाँ पर यह फॉर्म को जो है फिल कीजिए। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर एड्रेस जो है इस टाइप कर देना है। यहाँ पर गूगल में जो एड्रेस शो हो रहा है आपके पास का, वहीं आपको सेलेक्ट करना है उसको। उसके बाद यहाँ पर आप जो है उसके बाद आप यहाँ पर बिल्डिंग नेम टाइप करना चाहते हैं तो टाइप कीजिए, नहीं तो आप जो है यहाँ पर इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर इस तरीके से जिप कोड भी जो है टाइप करना है, सिटी और टाउन भी जो है आपको टाइप करना है यहाँ पर। फिर आप डन के ऊपर क्लिक कीजिए। ओके दोस्तों, तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका spreadshop जो है कम्प्लीटली कनेक्ट हो गया है आपके youtube से। उसके बाद आपके पास youtube पर जो है store टैब जो है शो हो जाएगा, 2-3 दिन के बाद ये अपडेट होकर शो हो जाएगा। तो अभी यहाँ पर इसको जो है मैं क्लोज़ कर लेता हूँ। उसके बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कंप्लीट हो गया है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देना है। फिर आपको जो है यहाँ पर youtube में आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको जो है पेज को एक बार यहाँ पर रिलोड कर देना है। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास जो है यहाँ पर spreadshop जो है यहाँ पर मेरे YouTube channel से कनेक्ट हो गया है। तो गाइस इसी तरीके से आप जो है अपने YouTube channel पर भी store जो है कनेक्ट कर सकते हैं। आपको जितने भी ऑप्शंस मिल रहे हैं तो आप जो है इसमें से कोई भी store को आप अपने YouTube channel से कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप इस तरीके से spreadshop को भी कनेक्ट कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गया हो तो Please Like कर देना और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।